Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
आज एक फ़ोन आया, वो वी द पीपल के सदस्य रहे हैं। उन्होंने कहा जी कि उत्तर प्रदेश के नोएडा में एक कार्यक्रम है और वहाँ जो वी द पीपल के सदस्य हैं वो पैसे लेने आए। सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि वी द पीपल पैसे नहीं लेता पब्लिक से, और ना केवल पैसे नहीं लेता, कोई सदस्यता शुल्क, कोई रसीद, कोई पर्चा, कोई अकाउंट नंबर, कुछ भी नहीं है। यानी वी द पीपल, हम भारत के लोग, समण संघ में कोई अकाउंट ही नहीं है जिसमें ये अपील की जाए कि पैसे दें। और वी द पीपल ये भी कहता है कि अगर कोई व्यक्ति वी द पीपल के नाम से पैसे मांगता है या पैसे लेने आता है तो आप उसकी शिकायत पुलिस में करें, एफआईआर कराएं, उसकी पिटाई करें, उसकी बेइज्जती करें, उससे पूछें कि वो पैसा क्यों ले रहा है। वी द पीपल पब्लिक से कभी भी पैसे नहीं लेगा, समण संघ कभी भी पैसे नहीं लेगा। पहले भी कभी जो बुद्ध से पहले समण संघ था उसमें भी कोई पैसे लेने का नियम नहीं है। फिर भी कुछ लोग पैसे लेते हैं और कुछ देते हैं, तो ये उनका आपसी मामला है। दरअसल हमारी सारी की सारी जो मूवमेंट खराब हुई है, चाहे वो धार्मिक है, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे वो सामाजिक है, चाहे वो आर्थिक है, चाहे वो कोई इंस्टीट्यूट बनाने वाली है, चाहे एजुकेशनल है, चाहे लड़कों के दलबल हैं, ये सभी लोग जितने भी हैं ये दरअसल शुरू में तो आते हैं सामाजिक काम करने के लिए, धार्मिक काम करने के लिए, राजनीतिक काम करने के लिए और लोगों का वेलफेयर, लोगों का कल्याण करने के लिए। शुरू में इनकी भावना बड़ी अच्छी होती है, मगर बिना हिसाब का पैसा जब इनके पास आता है, क्योंकि हिसाब तो कोई देता नहीं, और ये जो डराकर धमका को लो, धमका कर लोगों से पैसा लेते हैं, लोग उस पैसे का हिसाब नहीं मांगते और कुछ मांगते भी हैं तो उनको निकाल देते हैं, फिर वो अपना संगठन अलग बना लेते हैं। ये पैसे लेने की, पैसे इकट्ठे करने की, अकाउंट में पैसे डलवाने की ये जो बीमारी है, इस बीमारी की वजह से हमारे सारे के सारे वो अधिकार चले गए जो बाबा साहब Ambedkar लेके आए थे। बाबा साहब Ambedkar ने कहा था पे बैक टू सोसाइटी, यानी कि आपको बीसवां हिस्सा देना है, पाँच परसेंट पैसा देना है। अगर आप सौ रुपये कमाते हैं तो पाँच रुपये आपको पे बैक करना है, सोसाइटी में देना है, क्योंकि जो कुछ भी आपको मिला है वो सोसाइटी के नाम पर मिला है। तो बहुत सारे लोग अपना पांचवा हिस्सा देना चाहते हैं, कुछ ज़्यादा भी देना चाहते हैं, कुछ देते भी नहीं हैं। तो लेने वाले हजारों आ गए, लाखों आ गए। उनतीस लाख संगठन हैं हमारे, जिसमें चार लाख एक्टिव हैं और सभी पैसे लेते हैं।
6743 को जो जाति हैं उनको जोड़ने के लिए उनतीस लाख संगठन बन चुके हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप लोग पैसे देते हैं। बहुत सारे लोगों ने धंधा बना लिया है जिनको कोई काम नहीं है, वो एक इवेंट का काम करते हैं। मतलब या तो धम का कोई काम करेंगे, कोई बुद्ध पूर्णिमा आ रही है तो उस पर कोई गाने बजाने का काम करेंगे, चौदह अप्रैल आ रही है तो उस पर कोई काम करेंगे, या छब्बीस नवंबर आ रही है तो उस पर कोई काम करेंगे, या छः दिसंबर आ रही है तो उस पर कोई काम करेंगे, या बीच में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहता है। इतने सारे महापुरुष हैं तो उनके नाम पे, जातियों के नाम पे जो संगठन बनाए हैं, या कुछ ना भी करेंगे तो अपना सालाना अधिवेशन या सालाना जुलूस या कोई स्टेट का रिप्रेजेंटेशन या स्टेट का अधिवेशन या कोई ज़िले का वो करेंगे और हर बार पैसे लेने आएंगे और सब आएंगे और अलग-अलग आएंगे। ये जितने भी लोग हैं ये अच्छी तरह जानते हैं कि अलग-अलग पैसे लेने से, अलग-अलग संगठनों से, अलग-अलग काम करने से कोई क्रांति नहीं होने वाली है, बल्कि प्रति क्रांति हो रही है। जो क्रांति बाबा साहब करके गए थे उसका उलट हो रहा है और खुद कर रहे हैं ये लोग। इसलिए देने वाले और लेने वाले दोनों को समझना चाहिए। लेने वाले की तो मजबूरी है क्योंकि उसके पास कोई रोजगार नहीं, कोई काम नहीं, और उसको उसके आकाओं ने, नेताओं ने, उसके मालिकों ने, उसके स्वामियों ने, और जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी खोल रखी हैं जिसके डायरेक्टर मालिक बने हुए हैं, प्रधान बने हुए हैं, उन लोगों ने समझा रखा है कि हम बहुत बड़ी क्रांति करने जा रहे हैं, आप पैसा दो। और वो लोगों को जाके समझाते हैं, लोग पैसा देते हैं। पैसे से कोई क्रांति नहीं होती, आज तक कोई क्रांति पैसे से नहीं हुई। इसको अच्छी तरह समझ लें कि इतिहास के अंदर कोई भी क्रांति पैसे से नहीं हुई, बल्कि पैसे से क्रांतियां खराब हुई हैं, पैसे से झगड़े हुए हैं, पैसे से एक के दो, दो के चार, चार के आठ, आठ के सोलह के बत्तीस के चौंसठ के दो सौ छप्पन के पाँच सौ बारह, एक सौ चौबीस, एक हज़ार चौबीस और दो हज़ार अड़तालीस, ऐसे करते करते उनतीस लाख संगठन बन गए हैं। अगर पैसा नहीं होता तो ये सब इकट्ठे रहते, क्योंकि पैसा जो होता है वो धंधा है और धंधे में आदमी जब उतर जाता है तो फिर उसको किसी भी हालत में कोई मूवमेंट या कोई मिशन नहीं दिखाई देता। उसको तो ये दिखाई देता है कि आज कितने कलेक्शन करके लेके आया, चालीस परसेंट तू रख ले और साठ परसेंट मुझे दे दे। ये खुला खेल चल रहा है चालीस परसेंट का और साठ परसेंट का। लोगों ने दस दस हज़ार रुपये एक एक आदमी से मांगे हैं, पाँच पाँच हज़ार रुपये एक एक आदमी से मांगे हैं, एक एक महीने की सैलरियाँ मांगी हैं। लोगों ने बिल्डिंगें बनाई हैं, बहुत सारी बिल्डिंग पहले से बनी हुई तैयार हैं और बाबा साहब भी बना के गए हैं। जब वही नहीं बची, जब उन्हीं पर कुछ काम नहीं हो रहा, तो नई बिल्डिंग पे कोई काम कैसे होगा, ये सोच सकते हैं आप। बाबा साहब Ambedkar भवन बना के गए, उस पर कोई काम नहीं होता, उस पर कब्जा हो गया। कुछ जो Ambedkar विरोधी लोग हैं वो वहाँ बैठ गए और उन्होंने सारी मूवमेंट वहाँ ख़त्म कर दी।
चाहे वो मुंबई की कहानी हो, चाहे वो दिल्ली की कहानी हो, चाहे वो कहीं की कहानी हो, सब जगह उनके यहाँ कोई मूवमेंट उस ज़मीन पर नहीं चलता। जबकि होना ये चाहिए था कि उन ज़मीनों पर अब तक इंटरनेशनल मूवमेंट खड़ी हो जानी चाहिए थी। सत्तर पचहत्तर साल हो गए, हो सकता था। इसलिए कोई नई ज़मीन बनाए, कोई हॉस्टल बनाए, कोई हॉल बनाए, कोई विहार बनाए, कोई भवन बनाए, कुछ भी बनाए, उसका कोई उपयोग नहीं होने वाला है, क्योंकि जो पहले वाले हैं उन्हीं का उपयोग नहीं है। और जो क्रांति होती है वो ज़मीनों से नहीं होती। इसको अच्छी तरह से समझें कि जो भारत में क्रांति हुई थी वो बुद्ध ने क्रांति की। तो बुद्ध ने पैसे नहीं लिए किससे, बुद्ध ने कोई ज़मीन जायदाद नहीं बनाई, बुद्ध ने कोई बिहारा नहीं बनाए, बुद्ध ने कोई बिल्डिंग नहीं बनाई। बुद्ध तो लोगों को इकट्ठा करते थे और मांग कर एक टाइम का खाना खाते थे, और वो भी पढ़ाने के बाद पढ़ाते थे, फिर खाना खाते थे। अपनी ज़रूरतें उन्होंने बिल्कुल ख़त्म कर दी। दो जोड़ी चीबर और एक कटोरा उनके पास होता था, और उन्होंने सारे ही सारे टीचर ऐसे तैयार किए जो कम से कम ज़रूरत में अपना काम चला सकें और समाज पर बोझ ना पड़े और समाज को पढ़ाएं, तब क्रांति होती है। लग्जरी कार से, हवाई जहाज़ में उड़ने से, रेल में जाने से, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाने से, खूब पैसा इकट्ठा करने से, बैंक बैलेंस लेने से, खूब प्रचार प्रसार के लिए दुनिया भर का धुन पैसा खर्च करने से और चंदे के पैसे से अपना परिवार पालने से कोई क्रांति नहीं होती। इस मुगालते में मत रहना। जो कार्यक्रम होते हैं अधिकतर वो इवेंट वाले होते हैं। साल में एक कार्यक्रम लगाना है तो उनको एडिक्शन हो जाता है, बीमारी हो जाती है। क्या बीमारी हो जाती है? हमने साल में एक कार्यक्रम लगाया, उसका फोटो उसका वीडियो चारों तरफ डालेंगे, तीन चार साल तक उसको गाएंगे, हर साल उसको गाएंगे, पूरे साल उसको गाएंगे। और फिर क्या कहते हैं, देखो हमने तुम्हें अपनी मंच पर बुलाया ना, तुम्हारा भाषण कराया, तुम्हारा सम्मान किया, तुमको टोपी पहनाई, तुमको गमछा पहनाया, तुमको फूल दिए, तुम्हारा फोटो खिंचवाया, तुमको किताब दी, तुमको बुके दिया, तुमको मोमेंटम दिया, तो अब तुम भी हमें दो। तो वो छोटे छोटे प्रोग्रामों में उनको बुलाते हैं। अदले का बदला हो रहा है, मिशन मोमेंट कहीं नहीं है, दिखावा हो रहा है, दिखावा। क्या प्रोग्राम चल रहा है? हर साल अधिवेशन लगाना है। भाई अधिवेशन किस लिए लगाना चाहते हो? लोगों को जानकारी देने के लिए। तो आज के समय तो आप जूम पर दे सकते हो, गूगल मीट पर दे सकते हो, किताब लिख के दे सकते हो, पढ़ा के दे सकते हो। छोटी छोटी मीटिंग लगाओ ना, जैसे बुद्ध ने लगाई थी, बिना पैसे के, फ्री की जगह ढूंढो, अपने खाने के साथ लोगों को बुलाओ, जैसे वी the people करता है, जैसे समण संघ करता है, जैसे समण संघ पहले करता था, उसी पैटर्न पे लगाओ। पैसा किस लिए चाहिए? सिवाय अय्यासी के लिए और कुछ नहीं, क्योंकि पैसे से कोई मूवमेंट होनी होती तो अब तक हो जाती। कोई व्यक्ति कह सकता है हमने इतने अधिवेशन लगाए उससे बड़ी जागरूकता हुई, हमने इतने काम किए उससे बड़ी जागरूकता हुई। थोड़ी जागरूकता हुई, नुकसान ज़्यादा हुआ। जो बाबा साहब लेके आए थे वो सब चला गया।
अगर जागरूकता होती और कामयाबी होती तो सारे के सारे अधिकार बचते और आगे बढ़ते। जो अधिकार बाबा साहब नहीं दे पाए, आर्थिक अधिकार और जो सामाजिक एकता का अधिकार था वो नहीं दे पाए, वो भी आते। मगर सारी की सारी इंडस्ट्री, सारी सारी फैक्ट्रियाँ, सारे के सारे जो पब्लिक सेक्टर की कंपनियाँ थीं, जो गवर्नमेंट की कंपनियाँ थीं, वो सारी की सारी बिक गई। एक ले दे के सरकारी नौकरी थी, बिजनेस हमारे पास है नहीं, इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं, खेत खलियान हमारे पास है नहीं, ये सारे सारे चले गए। इतना पैसा देने के बाद, इतने इवेंट होने के बाद, कुछ लड़के चार पांच इकट्ठे होते हैं, गाना बजाने के लिए पैसा इकट्ठा कर लेते हैं, खूब पैसा इकट्ठा करते हैं। इतना पैसा खर्च नहीं होता, पैसा ज़्यादा इकट्ठा करते हैं, बड़े रोते हैं, देखो बाबा साहब ने ऐसा किया, बाबा साहब ने ऐसा दिया। कल्चरल कार्यक्रम होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि कल्चरल कार्यक्रम नहीं होना चाहिए, और ऐसा भी नहीं है कि अधिवेशन या मूवमेंट या जो सम्मेलन है वो नहीं होने चाहिए, होने चाहिए, मगर अलग-अलग नहीं होने चाहिए। अलग-अलग से हमारी मौत है, और अगर इकट्ठे एक साथ होते हैं तो हमारी जीत है। चौदह अप्रैल को हजारों जगह अलग-अलग मनाते हैं, कोई फ़ायदा नहीं उसका। कहीं पचास, कहीं सौ, कहीं दो सौ, कहीं तीन सौ, खाए पिए खिसके, यार दोस्त किसके, कैसा मूवमेंट, काय का मूवमेंट। एक बीमारी हो गई है कि हमने भी किया, हमने भी किया, हमने भी किया। एक दूसरे को दिखाते घूम रहे हैं कि देखो हमारा प्रोग्राम ये, हमारा प्रोग्राम ये, हमारे में आना और हमारे में आना। जब संगठित होने की कला नहीं जानते और जब संगठित नहीं हो सकते तो इस दुकान को बंद कर देना चाहिए। सबको कहते हो संगठित हो जाओ, संगठित हो जाओ, और खुद अलग-अलग कार्यक्रम करते हो। अभी छः दिसंबर आ रहा है, छः दिसंबर को हर व्यक्ति इस दुख के मौके पर भी अलग-अलग कार्यक्रम लगाएगा। इतनी शर्म नहीं आती कि बाबा साहब के मरण दिन पर तो एक साथ आ जाएं कम से कम। जब सभी सवर्ण समाज के लोग हैं, जब सभी S C S T O B C एक ही परिवार के लोग हैं और उसी महापुरुष का फोटो लगाते हैं और उसी महापुरुष का सबके सब परिनिर्वाण दिवस मनाते हैं, तो अलग-अलग क्यों? महापुरुष ने कब कहा था कि तुम अलग-अलग हो जाना? महापुरुष ने कहा था ऑर्गेनाइज। तुमको ऑर्गेनाइज का मतलब समझ में नहीं आता क्योंकि पैसा मिलता है ना। इसलिए जिनका फ़ोन आया है मैंने उनसे कहा कि भाई देखो, बार बार वी द पीपल समण संघ बताता है, हर वीडियो हर पोस्ट में बताता है, पैसे ना लें ना दें। फिर भी अगर आप देते हो तो उसमें समण संघ वी द पीपल क्या करेगा? अगर आपको बार बार समझाने पर भी समझ में नहीं आता है तो आपके लिए यही उचित है कि आप खूब लोगों को पैसा दें और मूवमेंट को कमज़ोर करें। और लेने वाले के लिए मैं कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि लेने वाले का तो धंधा है, लेने वाले का तो परिवार चलता है, लेने वाले का तो काम चलता है, उसका तो बिजनेस है, वो तो अपने बिजनेस पर परफेक्ट है। फोर्टी सिक्सटी जितना पैसा आप देते हो चालीस परसेंट उसको मिलता है, साठ परसेंट वो ऑर्गेनाइज में देता है। इसलिए सब चुप रहते हैं, सब खामोश रहते हैं, कोई नहीं बोलता।
पैसे से मूवमेंट नहीं आती है, ध्यान रखना। आज तक भी कोई भी मूवमेंट, कोई भी क्रांति पैसे से नहीं हुई। क्रांति होती है लोगों के इकट्ठे होने से, क्रांति होती है लोगों की एक वॉइस बनने से, क्रांति होती है लोगों के एक समाधान से, क्रांति होती है लोगों के एक डिसीजन से, और क्रांति होती है उस डिसीजन पे, उस निर्णय पे एक साथ चलने से। तब क्रांति होती है, तब बदलाव होता है। जैसे किसान इकट्ठे हुए और वो अड़े रहे और एक बात थी, एक वॉइस थी, सारे इकट्ठे हुए, बात बन गई। जैसे दो अप्रैल अट्ठारह को सड़क पर लोग आए, एक बात थी, एक वॉइस थी, बात बन गई। इसलिए समझ ये कहता है कि आपको अगर अपने बच्चों के लिए अधिकार बचाने हैं तो आपको पैसा नहीं देना चाहिए। पैसा बिल्कुल ना दें। पैसा देंगे तो आपके बच्चे मारे जाएंगे, आपकी मूवमेंट ख़त्म हो जाएगी। अगर आप पैसा नहीं देंगे तो मूवमेंट में जितने लोग काम करते हैं, जो नकली हैं वो भाग जाएंगे, जो असली हैं वो टिके रहेंगे। आपको पता चल जाएगा कि ये लोग बिना पैसे काम कर सकते हैं, फिर आपका काम चलेगा। और जब सब इकट्ठे हो जाएं और एक साथ आ जाएं तो जैसा बाबा साहब ने कहा है कि आपको बीसवां हिस्सा देना है, पाँच परसेंट पैसा देना है, आप तब पैसा दीजिए, तब पैसा कामयाब होगा। किसानों की तरह तब आपको अधिकार मिलेगा। जो दो अप्रैल अट्ठारह को आप इकट्ठे हुए थे तब आपको अधिकार मिलेगा। दो अप्रैल अट्ठारह को कोई पैसा इकट्ठा नहीं हुआ, सड़क पर लोग आए थे। कोई कह सकता है कि ये दो अप्रैल अट्ठारह का आंदोलन हुआ वो सभी संगठनों की वजह से हुआ, तो दोबारा क्यों नहीं हुआ, तो तिबारा क्यों नहीं हुआ, तो हर बार क्यों नहीं हुआ? हर बार होना चाहिए ना, अगर इन संगठनों की वजह से हुआ है। ये बात ठीक है कि संगठनों ने जागरूकता फैलाई है, मैंने पहले भी कहा है, बार बार कहता हूँ, मगर जागरूकता अगर दो परसेंट है तो नुकसान अट्ठानवे परसेंट है। इसलिए दो परसेंट फ़ायदे के लिए आप ये नहीं कह सकते कि इन संगठनों का बहुत अच्छा काम है, क्योंकि नुकसान अट्ठानवे परसेंट हुआ है। अगर नुकसान रुपए में दो परसेंट होता, दो पैसे होता और फ़ायदा रुपए में अट्ठानवे पैसे होता तो हम कहते कि इसका फ़ायदा हुआ है, क्योंकि हर संगठन का नुकसान फ़ायदा होता है, इसलिए फ़ायदा ज़्यादा होना चाहिए। जब पैसा दिया, जब सपोर्ट किया, सारे काम किए तो फ़ायदा होना चाहिए। इसलिए अब इन सबको एक साथ आने की आवश्यकता है। अगर आप चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि ये सब इकट्ठे एक साथ आएँ तो सिर्फ आप पैसा देना बंद कर दीजिए और इनको ये कहना शुरू कर दीजिए, पैसा देंगे जब, इकट्ठे होके आओगे तब, वरना तो बाय बाय और टाटा। आप देखना ये कितनी जल्दी इकट्ठे होके आते हैं, क्योंकि पैसा इनकी बहुत बड़ी कमजोरी है और पैसे से इनके घर चलते हैं और बिना पैसे के हिल नहीं सकते। आप पैसा देना बंद कीजिए और इस बात को सब लोगों को कहना शुरू कीजिए कि पैसा देंगे तब, इकट्ठे होके आओगे जब। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु।